नमस्ते साथियों, आप यहाँ पर देख रहे हैं माताओं अर्थात अभिभावक के समूह निर्माण का रजिस्टर, ठीक है। तो इस रजिस्टर को कैसे तैयार करेंगे इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। जैसा कि आपको ज्ञात है, राज्य शिक्षा केंद्र के दिशा निर्देशानुसार 9 फरवरी को FLN mela का आयोजन किया जाना है। इसके पूर्व की तैयारी के अंतर्गत हमें माताओं का समूह निर्माण करना है, जिसकी जानकारी रजिस्टर में संधारित करके रखना है। तो रजिस्टर में किस प्रकार से हम खंड बना करके जानकारी को संधारित करके रख सकते हैं, इस बारे में हम जानते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कुल खंडों की जो संख्या है वो तेरह है। यहाँ कुछ खंड आगे हैं, अभी हम आपको इसके बारे में बताएंगे। तो सबसे पहले ऊपर आप देख रहे हैं यहाँ पर जो प्रारूप के रूप में हमने लिखा है और शीर्षक जो दिया है कि माता अर्थात अभिभावक समूह FLN mela फरवरी 2024, ठीक है। यहाँ पर शीर्षक दे देंगे। इसके पश्चात सामान्य जानकारी के अंतर्गत विद्यालय का नाम, विद्यालय का डाइस कोड, संकुल या जन शिक्षा केंद्र का नाम, विकास खंड का नाम, जिला का नाम, फिर संस्था प्रमुख का नाम, यहाँ पर मोबाइल नंबर दे सकते हैं, FLN शिक्षक का नाम, उनका मोबाइल नंबर आगे हम दे सकते हैं। तो आइए खंडों पर हम चर्चा करते हैं जिनकी संख्या कुल तेरह है। तो पहले क्रम पर क्रमांक आ जाएगा, इसके पश्चात बच्चे की माता यानी अभिभावक का नाम, यानी माता का नाम यहाँ पर आ जाएगा, यानी खंड क्रमांक दो में। इसके पश्चात उनके पति का नाम क्या है यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। फिर माता की शैक्षणिक योग्यता यानी उच्चतम योग्यता, कोई माता मान लो स्नातक है तो यहाँ स्नातक लिखेंगे, यदि कोई माता हायर सेकेंडरी तो हायर सेकेंडरी लिखेंगे, कोई माता अगर आठवीं है तो आठवीं लिखेंगे, यदि कोई माता बिल्कुल नहीं पढ़ी है मान लो तो हम नव साक्षर भी लिख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, है ना। यदि वो अभी जो नवभारत साक्षरता कार्यक्रम के अंतर्गत अध्ययन कर रही हैं तो नव साक्षर भी यहाँ पर हम लिख सकते हैं। तो उच्चतम कक्षा जो है उन्होंने यदि पढ़ा है तो उस उच्चतम कक्षा को यहाँ पर लिख देना है, उनकी शैक्षणिक योग्यता को यहाँ पर लिख देना है। इसके पश्चात माता का प्रकार यानी उनका पद क्या होगा, यानी उस समूह निर्माण में उस समूह में उसका पद क्या है, क्या वह एंकर माता है अर्थात जो लीडर माता उस समूह की लीडर हैं तो यहाँ पर उनका लिखना है एंकर या लीडर माता, या यदि वो लीडर नहीं है, एंकर नहीं है तो सदस्य हम लिखेंगे। यहाँ पर एक तो एंकर लिखना है, यानी कोई एक माता के लिए ही आएगा एंकर या और बाकी माताओं के लिए सदस्य, ठीक है। इसके पश्चात माता का मोबाइल नंबर, ठीक है, यदि माता का स्वयं का मोबाइल नंबर नहीं है किंतु वो अपने पति का मोबाइल नंबर भी उपयोग कर सकती हैं तो उसको भी हम यहाँ अंकित कर सकते हैं, क्योंकि एक परिवार में निश्चित तौर से पति पत्नी एक ही मोबाइल से कार्य करते हैं, तो यदि दोनों उपयोग करते हैं तो हम पूछ करके बराबर उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर अंकित कर लेंगे, ठीक है। इसके पश्चात मोबाइल का प्रकार, क्या वो स्मार्टफोन है या कीपैड वाला है, ठीक है, तो ये लिख लेंगे। किंतु यदि मोबाइल नंबर नहीं है तब यहां पर लागू नहीं है लिख देंगे, ठीक है। इसके पश्चात आगे देखेंगे माता के बच्चों की संख्या, यानी उस माता के बच्चों की संख्या कितनी है, कक्षा पहले में कितने बच्चे हैं तो संख्या आ जाएगी, दूसरे में कितने बच्चे हैं तो संख्या आ जाएगी और उनका योग आ जाएगा। यदि किसी माता का एक ही बच्चा है और कक्षा पहले में पढ़ रहा है तो यहाँ पर हम एक लिख लेंगे और दूसरे में डैश करके योग में भी एक लिख लेंगे। यदि किसी माता का के दो बच्चे हैं, एक पहले में पढ़ रहा है, एक दूसरे में पढ़ रहा है, तो यहाँ पर एक आ जाएगा, एक आ जाएगा, टोटल करेंगे तो यहाँ आ जाएगा दो। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर माता के बच्चों की संख्या अंकित कर दी जाएगी। और आगे आप देखेंगे यहाँ पर फिर समूह का नाम, ठीक है, यानी उस समूह का क्या नाम है, उन्होंने क्या नाम रखा है, उनसे पूछ करके आप देख लें और उस समूह का नाम लिख लें। मान लो हो सकता है कि समूह का नाम सरस्वती समूह हो सकता है, दुर्गा समूह हो सकता है, और भी बहुत सारे समूह हो सकते हैं, रानी लक्ष्मीबाई समूह हो सकता है। तो जो भी समूह उन्हें अच्छा लगे वो समूह रख करके उस समूह का नाम यहाँ पर दे देंगे। इसके पश्चात ये जो समूह है वो किस वार्ड या मोहल्ले का है, किस ग्राम का है। मान लीजिए कोई ग्राम बहुत छोटा सा है, ठीक है, तो उस छोटे से ग्राम का ग्राम का नाम हम दे सकते हैं कि किस ग्राम का समूह है, किस वार्ड का या किस मोहल्ले का समूह है, उस मोहल्ले या वार्ड या गांव का नाम यहाँ पर हम दे देंगे। और यदि कोई अतिरिक्त जानकारी हो तो रिमार्क में अंकित कर देंगे। तो इस तरह से हम माताओं के समूह के लिए रजिस्टर तैयार कर सकते हैं। और साथियों, यह रजिस्टर हमको तैयार इसलिए रखना चाहिए क्योंकि आगामी वर्षों में भी FLN मेले के आयोजन की संभावना है या इस तरह के मेले का आयोजन होगा, तो ये जो जानकारी है हमारे विद्यालय में संधारित रहना चाहिए। आशा करता हूं आज की इस वीडियो की जानकारी आपको उपयोगी लगी होगी। तो मिलेंगे अगले कालखंड में इसी तरह के किसी नए प्रकरण को लेकर। तब तक के लिए जय हिंद।